आपका स्वागत है आज की कड़ी में हम बात कर रहे हैं इनी फिटनेस और खुबसूरती से इंटर्टेन्मेंट वर्ल्ड में अपना अलग मकाम बनाने वाली अभिनेत्री और मशूर टीवी एंकर सिमी ग्रेवाल की 17 अक्टूबर 1947 को पंजाब के मुकसर में जन्मी सिमी ग्रेवाल का पालन पोशन इंगलन में हुआ उनकी पढ़ाई लिखाई न्यूलेंट हाउस स्कूल में बहन अमरता के साथ हुई इसके बाद वो भारत आ गई सिमी ग्रेवाल के दादा एक कैप्टन और बड़े योधा थे क्वीन विक्टोरिया ने उन्हें अपने हाथों से एक तलवार भेट की थी सिमी के पिता इंडियन आर्मी में थे पास साल की उमर में सिमी ने जब राज कपूर की फिल्म आवारा देखी उसी वक्त मन बना लिया था कि वो फिल्मों में जाएंगी माता पिता इस बाद से नारास हुए लेकिन सिमी के जित के आगे उन्हें हार माननी पड़ी उन्होंने सिमी को एक साल का वक्त दिया था फिल्मों में उनकी शुरुआत 1962 में अंग्रेजी भाशा की फिल्म टार्जन गोस्ट इंडिया से हुई सिमी उस समय सिर्फ 15 साल की थी इस फिल्म में तार्जन बने थे जौक बहुनी फिल्म को रॉबर्ट हाडी एंड्रीूज ने लिखा था और जान गुईलेमिन ने फिल्म का निर्देशन किया था इस फिल्म में बॉलिवुड अपिनेता फिरोस खान, सिमी ग्रेवाल और मुराद भी प्रमु भूमिकाओं में थे सिमी ग्रेवाल अपनी इस फिल्म में प्रिंसस कामरा की भूमिका में थी जबकि फिरोस खान ने प्रिंस रगु कुमार की भूमिका निभाई थी इसी साल हिंदी फिल्मों में भी उनका प्रवेश हो गया बॉल्टन सी नागी के फिल्म रास की बात में उन्होंने कमल की भूमी का निभाई और महबूब खान की फिल्म सन अफ इंडिया में ललिता के किरदार से उन्होंने हिंदी फिल्म जगत में अपनी पहचान बना ली इसके बाद 1964 की फिल्म विद्यापती और 1965 में जोहर महमूद इंगोवा में वो नज़ा राई लेकिन उनके अभिने और उनके किरदार को हमेशा नोटिस किया गया फिल्म दो बदन की डॉक्टर अंजली फिल्म आदमी में आर्ती फिल्म साथी में रजनी और मेरा नाम जोकर फिल्म की मेरिका करदार भला कौन भूल सकता है फिल्म दो बदन और साथी में अभिने के लिए उन्हें सर्वश्रेष्ट सहायक अभिनेत्री का फिल्म फेर एवोर्ट भी मिला था राज कपूर की फिल्म मेरा नाम जोकर में वो रिशी कपूर के साथ लीट पेहर के रूप में दिखी थी रिशी कपूर ने इस फिल्म में राज कपूर की टीनेजर भूमिका निभाई थी। सिमी ने इस फिल्म में काफी बोल्ड सीन किये थे। शशी कपूर के साथ उनकी फिल्म सिध्धार्थ भी काफी चर्चा में रही। इसी नाम के अमेरिकन नौवल पर आधारित इस फिल्म का निर्देशन, अमेरिका के मश्हूर लेखक, निर्माता निर्देशक Conard Rooks ने किया था। कमला के किरदार में सीमी ग्रिवाल के बोर्ड द्रिश्यों को लेकर भारतिय संसर बोर्ड सिंसर पार्ब किढ़ा रुख अक्तियार किया था। 1976 में सिमी ग्रेवाल फिल्म चलते चलते में अभिनेता विशाल आनंद के साथ मुख्य भूमिका में दिखाई दी। विशाल आनंद इस फिल्म के प्रेडूसर भी थे। इसी साल उन्होंने अपने जीजा या शोपडा की हिट फिल्म कभी कभी में भी काम किया था। 1989 में जीपी सिप्पी की फिल्म एहसास में वो एक बार फिर शशी कपूर के साथ नसर आए। 1980 की फिल्म कर्ज में उन्हें नेगेटिव रोल के बावजूद बहुत पसंद किया गया और फिल्म फेयर के सर्वश्रेश्ट सहायक अभिनेतरी पुरसकार के लिए नॉमिनेट भी किया गया। 1980 की शुरुवात में सिमिग्रेवाल ने लेखन और निर्देशन के क्षेतर में भी कदम रखा। उन्होंने अपनी खुद की प्रोडक्शन कंपनी बनाई जिसमें उन्होंने दूरदर्शन के लिए एक टीवी सीरीज का निर्देशन, निर्माण और लेखन किया। यह सीरीज थी इट्स वूमन वर्ल्ट। 1985 में उन्होंने यूके के चैनल 4 के लिए एक डॉक्यमेंटरी भी बनाई लिविंग लेजंड राजकपूर। यह डॉक्यमेंटरी इंडियाज राजीव के तीन पार्ट्स को फॉलो करके बनाई गई थी। इसमें उन्होंने पूर्व प्रधानमंतरी राजीव कांधी का भी इंटर्व्यू लिया था। इसके अलावा सिमी ग्रेवाल ने 1988 में हिंदी फीचर फिल्म रुखसत का लेखन और निर्देशन किया। इसके साथ ही एक टेलिविजन कमर्शिल का भी निर्माण किया। बात में वो स्टार प्लस के टॉक शोओ इंडियास मोस्ट डिजाइरेबल में होस्ट बनी। जिसमें उन्हें बॉलिवुड, बिजनसमन, इंडियन क्रिकेटर्स और मीडिया के नामी लोगों का इंटर्व्यू लेना होता था। सिमी ग्रेवाल ने BBC के डॉकी ड्रामा महराजास के लिए भी काम किया। 1997 में सिमी ग्रेवाल मशूर शोओ रैंडिवू विद सिमी ग्रेवाल की भी एंकर रही। वाइट इंक इंटर्टेन्मेंट उनके स्वस्थ जीवन की कामना करता है। जाने अनजाने श्रंखला आपको कैसी लग रही है। हमें जरूर बताएए। अगर आपने अभी तक यूट्यूब चैनल वाइट इंक इंटर्टेन्मेंट को सब्सक्राइब नहीं किया हैं तो आपसे अनुरोध हैं। इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कॉमेंट्स पी दें। धन्यवाद। देखते रहें वाइट इंक हुआ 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 है